दोस्तों 2023 में electric scooter आने वाली है, जैसे कि simple one आप सभी को पता होगा, उससे भी यहाँ पर एक electric scooter आने वाली है, उसके साथ ही आने वाली है। जी हाँ गाइस, मैं बात कर रहा हूँ TVS iQube की ST के बारे में। और कुछ दिन पहले मैंने update भी डाला था कि इसके यहाँ पर जो है दो या तीन महीने के अराउंडली इसकी डिलीवरी चालू होने वाली है। और काफी सारे फ्रेंड्स बोल रहे थे कि यार आप डायरेक्टली कैसे बता रहे हो। तो गाइस आपके सामने यहाँ पर जो एक स्क्रीनशॉट है, उसमें यहाँ पर जो है दिखा है कि हिसाब से आप यहाँ पर जो है नाइन्टी डेज या उससे कम टाइम लग सकता है, क्योंकि यार 2023 में simple one और भी कई सारे electric scooter जो है न्यू electric scooter आने वाली है। और गाइज TVS iQube की जो ST electric scooter है, इसके लिए काफी सारे फ्रेंड्स वेट कर रहे हैं। simple one भी है वेटिंग के लिए, काफी फ्रेंड्स वेट कर रहे हैं, बट TVS की iqube ST भी वेट कर रहे हैं, क्योंकि इसका एक रीजन है कि 145 किलोमीटर की ट्रू Range इसमें देखने को मिल जाती है। और भी कई सारे electric scooter में आपको फीचर्स मिल जाते हैं। और सबसे पहले गाइस सेफ्टी जो है TVS की electric scooter में भर भर के सेफ्टी है, क्योंकि LFP battery use की है। और काफी सारे फ्रेंड्स का बोलना है कि यार TVS iQube का जो दो मॉडल अभी अवेलेबल है वो तो डिलीवरी चालू है, बट ST में क्यों यहाँ पर जो रुकावट आ रही है। तो गाइस देखो यार, इन्होंने पिछले महीने में काफी अच्छा ग्रोथ किया है, काफी अच्छा सेल किया है, कस्टमर का फीडबैक भी आ रहा है, बट कस्टमर का जरा थोड़ा सा फीडबैक जो है एंग्री भी आ रहा है, मतलब उनको भी यहाँ पर जो ST के लिए काफी वेट किया है। तो फाइनली इन्होंने जो इनका विंडो update कर दिया है। तो गाइस आप यहाँ पर बोल सकते हो कि March के अराउंड आपको जो है TVS iQube ST electric scooter की डिलीवरी देखने को मिल सकती है, या फाइनल विंडोज वगैरह कुछ और आपको यहाँ पर जो है इंटरेस्टिंग update देखने को मिल सकता है। जैसे गाइस आप सभी को पता होगा कि March महीने के अराउंडली आपको जो है simple one की भी डिलीवरी देखने को मिलने वाली है। और गाइस late होने का कारण ये है कि TVS iQube ST late हो रही है, क्योंकि इसमें जो है गवर्नमेंट के जो न्यू गाइडलाइंस आई है वो भी यहाँ पर जो पास करना पड़ रहा है, क्योंकि यार अभी तक जो इन्होंने डिलीवरी स्टार्ट नहीं की थी और गवर्नमेंट के हिसाब से जो है जिसकी यहाँ पर जो डिलीवरी स्टार्ट नहीं है उनको फिर से यहाँ पर जो approval लेना पड़ेगा, क्योंकि यार approval नहीं मिलेगा इनको, विदाउट approval ये सेल करेगी तो इसमें से सब्सिडी देखने को नहीं मिलेगी, ऐसा गवर्नमेंट की तरफ से सुनने में आया है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर जो है March महीने के अराउंड आपको जो 2023 में TVS iQube ST की डिलीवरी देखने को मिल सकती है। और गाइस simple one भी आने वाली है, तो आपको क्या लगता है कि यार simple one अच्छी होगी या TVS की iQube ST अच्छी होगी? कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर से जरूर बताइए। सो दोस्तों ये तो कुछ आज का शॉर्ट update जो कि TVS iQube की तरफ से देखने को मिला है। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की न्यूज update रिव्यूज के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए।